आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। दो पासों को तीन बार उछालने पर द्विकों की संख्या का माध्य, प्रसरण और मानक विचलन ज्ञात करें। तो देखिए, दो पासे हैं और उनको कितनी बार उछाला जा रहा है? तीन बार। और कहा है कि द्विकों की संख्या का माध्य। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर मान लेते हैं कि x जो है वो द्विकों की संख्या को बताता है, द्विकों की संख्या को बता रहा है x, ठीक है। तो x, और अब अगर हमें माध्य बताना है तो हम माध्य को किससे प्रदर्शित करते हैं? ई एक्स से। तो ये क्या होता है इसका सूत्र? Sigma P I X I, ठीक है। और अगर हमें प्रसरण बताना है तो प्रसरण को हम किससे प्रदर्शित करते हैं? सिग्मा स्क्वायर से, ठीक है। तो सिग्मा स्क्वायर का क्या सूत्र होता है? Sigma P I X I का square minus sigma P I X I इस पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है। और अगर हमें मानक विचलन ज्ञात करना है तो वो होता है सिग्मा। उसको हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं? प्रसरण का वर्गमूल लेकर, ठीक है। तो ये ऐसे हमें क्या मिल जाएगा? मानक विचलन मिल जाएगा। तो अब हमें x, एक्स स्क्वायर और पी एक्स ये सब कुछ बताना पड़ेगा। यहाँ पर आप आई भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो अब x का मान क्या क्या होगा? देखिए, जब हम दो पासों को तीन बार उछाल रहे हैं, ठीक है, तो ये पहली बार के लिए है, ये दूसरी बार के लिए है और ये तीसरी बार के लिए है, ठीक है, और ये x का मान है। अब देखिए, जब आपने तीन बार उछाला दो पासों को, तो हो सकता है कि पहली बार में मिल जाए द्विक, दोनों बाकी जो दो बार हैं उनमें आपको द्विक ना मिले, ठीक है। फिर ऐसा भी हो सकता है कि दूसरी बार में मिल जाए और पहली और तीसरी बार में द्विक ना मिले, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको तीसरी बार में द्विक मिल जाए, पहली और दूसरी बार में द्विक ना मिले, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि तीनों में से एक भी बार आपको द्विक ना मिले, ठीक है। और या फिर ऐसा भी हो सकता है कि तीनों के तीनों बार आपको द्विक मिल जाए, ठीक। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको पहली और दूसरी बार में द्विक मिल जाए, तीसरी बार में ना मिले, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको दूसरी और तीसरी बार में द्विक मिल जाए, पहली बार में ना मिले, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको कितनी बार में द्विक मिल जाए, पहली और तीसरी बार में द्विक मिले परंतु दूसरी बार में द्विक ना मिले, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि आपको तीनों के तीनों बार क्या मिल जाए, द्विक मिल जाए, ठीक है।
तो अब हम x का मान लिखेंगे। देखिए यहाँ पर एक बार द्विक मिला है, यहाँ पे भी एक बार, यहाँ पे भी एक बार, यहाँ पे ज़ीरो बार द्विक मिला है, यहाँ पे तीन बार द्विक मिला है, ठीक है। और यहाँ पर कितनी बार द्विक मिला है? यहाँ पर आपका दो बार, यहाँ भी दो बार, यहाँ भी दो बार, और यहाँ पर ये वाली स्थिति तो हम यहाँ पर लिख चुके हैं तो इसको हम काट देते हैं, ठीक है। ये तो हम पहले से ही लिख चुके हैं, ठीक है। तो देखिए x के संभावित मान क्या क्या हैं? या तो ज़ीरो है, या एक है, या दो है, या फिर तीन है, ठीक है। अब ज़ीरो वाली कितनी संभावना है? सिर्फ एक संभावना है, तो यहाँ पर एक से गुणा हो जाएगी। एक वाली कितनी संभावना है? एक, दो, तीन संभावना है। तो जब x का मान एक है तो प्रायिकता में तीन से गुणा होगी। और जब कितना है? जब दो है, ठीक है, जब x का मान दो है तब कितना है, ये कितनी बार है? तीन बार है, तो तीन से गुणा हो जाएगी। और जब x का मान तीन है, ऐसी कितनी संभावना है? सिर्फ एक संभावना है, तो यहाँ पर एक से गुणा हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए एक बार में द्विक आने की प्रायिकता क्या होती है? एक बार में द्विक आने की प्रायिकता, द्विक आने की प्रायिकता, ठीक है। अब पहले तो ये समझिए द्विक का मतलब क्या है। द्विक का मतलब ये होता है दोनों पासों पर समान अंक आना। तो या तो दोनों पासों पर एक एक, या दोनों पर दो दो, या दोनों पर तीन तीन, या दोनों पर चार चार, या दोनों पर पाँच पाँच, या दोनों पर छः छः आ जाए। तो ऐसी कुल कितनी संभावना होती है? छह संभावना होती है। और जब दो पासों को उछाला जाता है तब कुल कितनी संभावना होती है? छत्तीस संभावना होती है, ठीक है। और इसमें से सिर्फ छह संभावनाएँ ऐसी हैं जिनमें कि द्विक आ सकता है, तो यहाँ से आ जाएगा एक बटा छः। अब एक बार में द्विक न आने की प्रायिकता क्या हो जाएगी? वो हो जाएगा एक माइनस एक बटा छः, यानी कि हो जाएगा पाँच बटा छः, ठीक है। तो देखिए जब तीनों बार द्विक नहीं आया, ठीक है, तो इसका मतलब तीनों बार द्विक ना आने की प्रायिकता लिखी जाएगी यहाँ पे पाँच बटा छः की घात क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा। जब एक बार द्विक आया है तो एक बार द्विक आने की प्रायिकता और दो बार द्विक नहीं आया तो इसलिए दो बार द्विक ना आने की प्रायिकता हो जाएगा, ठीक है। दो बार में से क्या है कि दो बार का मतलब ये है कि दो बार द्विक आया है तो दो बार द्विक आने की प्रायिकता और फिर क्या आ जाएगा, एक बार द्विक ना आने की प्रायिकता। और तीन का मतलब ये है कि जब आपने तीन बार पासे फेंके तो तीनों के तीनों बार द्विक आ जाए, यानी एक बटे छः की घात क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ये आपका प्रायिकता बंटन बन चुका है। अब हम एक्स आई स्क्वायर भी करते थे, जीरो का स्क्वायर जीरो, एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, ठीक है। अब हम ज्ञात करेंगे माध्य।
तो माध्य का सूत्र मैंने क्या बताया? Sigma P I X I, यानी प्रायिकता और एक्स के मान के गुणनफल का योगफल। तो ज़ीरो गुणा में कितना हो जाएगा? पाँच बटे छः की घात तीन, फिर प्लस एक गुणा में ये कितना आएगा? पाँच पंजे पच्चीस पच्चीस तिया पिछहत्तर पिछहत्तर बटे में छः की घात तीन, फिर प्लस यहाँ कितना आएगा? तीन गुणा में पाँच और बटे में छः की घात तीन, फिर प्लस यहाँ कितना आएगा? एक बटे में छः की घात तीन, ठीक है? और इसमें किससे गुणा होगी? इसमें दो से गुणा हो जाएगी और इसमें तीन से गुणा हो जाएगी, जो x का मान है, ठीक है? तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा और ये कितना होगा? पिछहत्तर बटे में छः की घात तीन प्लस ये कितना हो जाएगा? पाँच तिया पंद्रह दूनी तीस बटे में छः की घात तीन और ये कितना हो जाएगा? तीन बटे में छः की घात तीन, ठीक है? तो यहाँ से आपका आ जाएगा छः की घात तीन एलसीएम, ये हो जाएगा पिछहत्तर प्लस तीस प्लस तीन, यानी कि कितना हो जाएगा? पिछहत्तर और तीस एक सौ पाँच और तीन एक सौ आठ और बटे में छः की घात तीन कितना होता है? दो सौ सोलह। तो ये कितना होगा? एक सौ आठ दूनी कितना होता है? दो सौ सोलह, यानी ये हो जाएगा एक बटे में दो, ठीक है? उसके बाद हम ज्ञात करेंगे प्रसरण। तो प्रसरण का क्या सूत्र होता है? जिसे हम कहते हैं सिग्मा स्क्वायर, इसका सूत्र होता है sigma P I X I का square minus sigma P I X I का होल स्क्वायर, ठीक है? तो यहाँ से ये कितना हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा ज़ीरो गुणा में, अब हमें x की जगह पे एक्स स्क्वायर लेना है, तो ज़ीरो गुणा में कितना आएगा? आ, ये आ जाएगा पिछहत्तर बटे में, ठीक है, पाँच बटे छः की घात तीन, फिर प्लस एक गुणा में ये कितना आ जाएगा यहाँ से? पिछहत्तर बटे में छः की घात तीन, फिर प्लस दो का वर्ग चार गुणा में कितना आ जाएगा? आ, ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह, ठीक है, पंद्रह बटे में छः की घात तीन, फिर प्लस तीन का वर्ग नौ गुणा में प्रायिकता कितनी है यहाँ पे? छः की घात तीन, एक बटा छः की घात तीन। तो ये कितना आ जाएगा? ज़ीरो। और इसमें से हम क्या घटाएँगे? एक बटे दो का स्क्वायर, क्योंकि ये हमने क्या ज्ञात किया, यही तो है एक बटा दो, ठीक है। फिर ये हो जाएगा आपका पिछहत्तर बटे छः की घात तीन, फिर प्लस पंद्रह चौका साठ बटे में छः की घात तीन, प्लस नौ एकम नौ बटे में छः की घात तीन माइनस एक बटा चार, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा, एक बटा छः की घात तीन तो क्या आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा, ये बचेगा पिछहत्तर प्लस साठ प्लस नौ और माइनस एक बटा चार है ही है। तो कितना हो जाएगा ये, एक बटा छः की घात तीन, और ये हो जाएगा आपका पिछहत्तर और नौ, नौ और पाँच चौदह का चार, हासिल लगा एक, ठीक है। तो एक और ये हो जाएगा सात और सात चौदह, यानी एक सौ चौवालीस, ठीक है, गुणा में, और माइनस का एक बटा चार है ही है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, देखिए एक सौ चौवालीस बटे में ये हो जाएगा आपका दो सौ सोलह माइनस का एक बटा चार, ठीक है। अब इसको हम भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा ये, अगर बारह से भाग दें तो बारह से बारह आ जाएगा और ये कितना आएगा, बारह एकम बारह बचा नौ, ठीक है, और बारह पंजे साठ, बारह छः बारह बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, यानी अट्ठारह, ठीक है। फिर कितना आ जाएगा ये, छः से छः दूनी बारह और छः तिया अट्ठारह, तो दो बटा तीन माइनस एक बटा चार, एलसीएम आ जाएगा चार और तीन का बारह, फिर ये हो जाएगा चार दूनी आठ माइनस तीन एकम तीन, आठ में से तीन जाएगा तो पाँच बटे बारह, ये आ जाएगा आपका प्रसरण। उसके बाद हम निकालेंगे मानक विचलन, तो मानक विचलन कितना आ जाएगा, मानक विचलन जिसको हम कहते हैं सिग्मा, तो वो हो जाएगा अंडर रूट के अंदर पाँच बटे बारह। तो यहाँ से सिग्मा बराबर आ जाएगा आपका ज़ीरो दशमलव छः चार चार, ये आपका उत्तर होगा। इस तरह से हल करके बता देंगे।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।